रोहित शर्मा कप्तान, रवि शास्त्री कोच। नींद से जाग जाइए क्योंकि ये सच है। और ये सच इसलिए है क्योंकि India versus Bangladesh T twenty होने वाला है तीन नवंबर से। पहला मैच देश की राजधानी दिल्ली में खेला जाएगा। virat kohli ने कहा है मुझे आराम दे दो, थोड़ा आराम ही कर लें। चलिए ठीक है, विराट ने आराम तो मांग लिया है और दादा ने भी कहा ठीक है भाई जाओ आराम करो। लेकिन जिस तरीके से रोहित शर्मा को कप्तान बनाया गया है, रोहित शर्मा ये वही रोहित शर्मा है जिन्हें कभी टीम में लिया नहीं जा रहा था जब वो टेस्ट खेल रहे थे India versus South Africa. कोच थे Ravi Shastri. Hello and welcome friends, स्वागत है आपका next9sports में और मैं हूं आपके साथ आपका होस्ट ऋतिक। और आज बात करेंगे रोहित वर्सेस रवि शास्त्री और इस पर आज चर्चा करेंगे हमारे साथ हमारे सहयोगी पत्रकार अमन सर। बहुत बहुत शुक्रिया सर हमारे साथ जुड़ने के लिए। क्या टॉपिक है सर, कमाल का ये सब्जेक्ट सामने अभी निकल के आ रहा है सब जो मीडिया में आपको देखने को मिलने वाला है कि रोहित शर्मा ये वही हैं जिनको रवि शास्त्री ने कहा था कि वेस्ट इंडीज के टेस्ट में कि नंबर 15 पे रख लेते हैं, आप बेंच पे बैठे रहिए।
बिल्कुल। जी। आप बेंच पे बैठे रहिए।
और उसके बाद साउथ अफ्रीका के दौरान कहा अरे मेरे को खिला लो यार, मुझे बैटिंग दो।
जी।
विराट ने कहा जाओ बैटिंग करो।
देखिए,
लेकिन अब विराट बाहर हैं सर, दोनों के सुर अलग हैं, तो कप्तान और ये विराट नहीं है, मतलब रोहित विराट नहीं है।
यानी कि ये आप आ, आप आप कह रहे हैं कि एक दादा के लिए अग्नि परीक्षा होने वाली है।
दादा के लिए अग्नि परीक्षा हो सकती है।
बिल्कुल, देखिए बिल्कुल मुद्दे पर आते हैं और बात करते हैं।
बिल्कुल जी, हम्म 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 जी
देखिए दरअसल एक मयान में दो तलवार रह सकती है, मेरे ख्याल में नहीं रह सकती, लेकिन कुल मिलाकर अगर रवि शास्त्री और जो रोहित शर्मा की अगर हम बॉन्डिंग देखें तो कुछ ऐसा ही नजर आता है।
जी हम्म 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 जी
दोनों बेहद जो है बहुत अच्छे रिश्ते नहीं रहे हैं और ये सब बात कहने की ज़रूरत नहीं, हमारे दर्शक सब समझते हैं, जानते हैं और लगातार इसको लेकर बातें होती रही कि रोहित शर्मा अगर टीम से बाहर है तो उसमें सबसे बड़ा हाथ जो है रवि शास्त्री का रहा है, क्योंकि टेस्ट मैच में लगातार उनको मौके नहीं दिए गए, जबकि वो लोग कहते भी रहे कि भाई इतने सारे बल्लेबाज आउट ऑफ फॉर्म जाने, कम से कम मुझे मौका दे दो, लेकिन फिर भी इस सब चीज़ों को दरकिनार करते हुए के राहुल को लगातार मौके दिए जाते रहे दिए जाते रहे।
जी हम्म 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 रवि शास्त्री का जी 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 हम्म
तो ऐसे में बिल्कुल कहीं ना कहीं जो हमारे दर्शक थे उनको भी गुस्सा आया कि भाई आखिर रोहित शर्मा को क्यों नहीं मौका दिया जा रहा, और अब जबकि वो टीम में वापस आए और क्या वापस आए।
और जहां तक मुझे ऐसा लगता है अमन सर कि अगर रोहित शर्मा अपनी पैरवी नहीं करते तो उन्हें टीम में जगह नहीं मिलती।
जी, जाहिर सी बात है। और देखिए सिर्फ उन्होंने पैरवी नहीं की, गावस्कर जैसे बल्लेबाज ने पैरवी की, फिर दादा निकल गए, दादा ने ही बोला कि उनको खिलाया जाना चाहिए, उसके बाद सचिन ने बोला और उसके बाद खैर अब उनको टेस्ट टीम में मौका दिया गया।
जी सचिन ने भी कहा,
लेकिन क्या मौका दिया गया, क्या उन्होंने भुनाया पूरे मौके को और किस तरह से ताबड़तोड़ उन्होंने बैटिंग की और एक मिसाल कायम कर दी कि ऐसा भी ओपन हो सकता है और ऐसा भी आगाज हो सकता है।
हम्म जी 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 जी
तो जाहिर बात है कि उन्होंने बहुत विराट अंदाज में मैं कहूँगा अपनी विशाल के जो है क्रिकेट को पेश किया। और सबसे महत्वपूर्ण बात अंदाज में, और सबसे महत्वपूर्ण बात कि तीनों ही फॉर्मेट में टॉप टेन में ये बल्लेबाज हैं।
मतलब रोहित ने विराट अंदाज में जी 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 बिल्कुल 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 हम्म
तो जरा सोचिए क्या लेवल है इनका बैटिंग का, क्या इनका जबरदस्त अंदाज है खेलने का। और अब आपका सवाल में मैं आता हूं कि जो टी ट्वेंटी शुरू हो रहा है, जो सीरीज शुरू हो रही है इंडिया वर्सेस बांग्लादेश के बीच और तीन तारीख शुरू हो रही है दिल्ली में, उससे पहले की जो सारी कश्मकश है, बिल्कुल कि जिस तरह से virat kohli तो भाई आराम कर रहे हैं, उनको तो अभी फैमिली के लिए टाइम देना है, लेकिन अगर रोहित शर्मा को कप्तान बनाया गया है और कोच है ravi shastri, वही ravi shastri जो लगातार रोहित शर्मा के नाम पर आनाकानी किया करते थे, लगातार उनके, उनके, उनका नाम आती नाक भो सिकोड़ लिया करते थे, लेकिन अब जब कप्तान बनकर उनके सामने वो खड़े होंगे तो क्या नज़ारा होगा, क्या आपस में उनकी बॉन्डिंग होगी, किस तरह से उनका आपस में तालमेल होगा और क्या रोमांचक होने वाला है ये सब सब चीज़ें।
जी इंडिया वर्सेस बांग्लादेश। हम्म। हम्म। जी जी जी, यही तो मुद्दा है। हम्म। जी जी। ये बहुत रोमांचक होने वाला है।
लेकिन हाँ, कुल मिलाकर देखना यही होगा कि दादा उनको कल बैठे हैं बात, बात साथ में बात की है कि भाई रोहित तुम सब चीज़ों को छोड़ो, क्रिकेट पर ध्यान दो।
हाँ। अच्छा अमन सर, जी अमन सर, आपको नहीं लगता मीटिंग में ravi shastri को होना चाहिए था, क्योंकि ये bcci की बैठक तो नहीं थी, ये तो नॉर्मल सी मीटिंग थी।
देखिए
और अगर विराट टीम से बाहर चल रहे हैं, अभी टीम से उन्होंने ब्रेक लिया है, तो रोहित जब कप्तान है तो कोच ravi shastri को मौजूद होना चाहिए था।
जी। जी, बिल्कुल होना चाहिए था और इसको लेकर बातें भी हुई हैं मीडिया में लगातार, वो जो है वो अब इन, इन चीज़ों पर भी फोकस हुआ है। लेकिन हाँ देखिए, आपने एक जिक्र किया कि रोहित और अब जो है विराट मीटिंग में बैठे हुए हैं, तो आखिर क्या समझा रहे हो गांगुली?
हम्म।
यही कह रहे होंगे भाई रोहित आपके हाथ में कप्तानी दी जा रही है टी ट्वेंटी, कम से कम आप थोड़ा सा बेहतर करके चलिए ravi shastri से, क्योंकि हम चाहते हैं क्रिकेट आगे बढ़ना चाहिए, जो आपसी जो आपस, आपस में जो मतभेद है उनको खत्म किया जाए।
हम्म। जी। जी।
तो हो सकता है ये सब बातें भी हुई हों, लेकिन हाँ कुल मिलाकर जिस तरह से रोमांच क्रिकेट में ती, जो तीन टी ट्वेंटी है उसके बीच आने वाला है, साथ में ये भी आने वाला है कि ravi shastri और रोहित शर्मा के बीच किस तरह की बॉन्डिंग देखने को मिलेगी, क्योंकि दर्शक हमेशा हमारे यही कहते हैं कि अगर रोहित शर्मा टीम में नहीं है तो उसकी बहुत बड़ी वजह ravi shastri कहीं ना कहीं है, क्योंकि वो नहीं चाहते कि रोहित शर्मा को टेस्ट टीम में मौका दिया जाए।
जी। हम्म, जी। बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल।
लेकिन अब जब उनको मौका मिल गया और साबित कर दिया, तो मेरे ख्याल में किसी की हिम्मत नहीं कि उनके ऊपर हाथ कोई रख सके।
जी।
तो जाहिर बात है कि उनको कप्तानी मिली है और साथ में उनको एक मौका भी मिला है कि घरेलू टूर्नामेंट में बांग्लादेश जैसी टीम के खिलाफ उनको मौका मिला है कि जाइए आप कप्तानी करिए और टीम को एक फतेह दिलाइए।
जी। हम्म, हम्म। जी, हम्म।
तो बिल्कुल ये बहुत ही महत्वपूर्ण अवसर है कि एक रोमांचक मुकाबला हो, मुकाबले होने वाले हैं और साथ में रवि शास्त्री और रोहित शर्मा में किस तरह की बॉन्डिंग होगी ये देखना बहुत खासा दिलचस्प रहेगा।
जी, हम्म। जी, ज़रूर। हम्म, हम्म। जी, बहुत शुक्रिया सर हमारे पास इस मुद्दे पर चर्चा करने के और हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो जिस तरीके से अब रोहित वर्सेस शास्त्री होने वाला है, वर्सेस मतलब उठा पटक नहीं होगी, लेकिन ये जो होगा कप्तान और कोच के सुर मिलते हैं कि नहीं, ये बहुत दिलचस्प होने वाला, रोमांचक होने वाला है, क्योंकि आखिर में सबको एक ही रिजल्ट देना है, team india को विन। क्योंकि शास्त्री भी कहते हैं ना कि मुझे 20 विकेट चाहिए, भाड़ में गया पिच, तो भाड़ में अगर गया पिच तो रोहित शर्मा भी यही कहेंगे आने वाले वक्त में कि भैया हमको भी टीम को जिताना है, हम चाहे जैसे जिताएँ। तो ये बहुत दिलचस्प होगा। और स्पोर्ट्स की तमाम खबरों के लिए और फैंस से जाते जाते मैं ये इल्तिजा करना चाहूँगा कि ज़रूर हमें कमेंट बॉक्स में बताएँ कितना दिलचस्प होने वाला है ये टूर्नामेंट टी ट्वेंटी का series India versus Bangladesh. Virat Kohli as Virat Kohli तो खैर छुट्टी पे है, और Rohit Sharma as a captain और Ravi Shastri as a Indian team coach. और स्पोर्ट्स की तमाम खबरों के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए next9sports को। फिलहाल के लिए दीजिए इजाज़त, नमस्कार एंड टेक केयर।